नमस्कार। अभी कोविड का जो हम रूप टीवी और मीडिया पर देख रहे हैं वो बड़ा भयावह हमें नज़र आता है। लेकिन मैं आपसे एक बात कह दूं कि कभी भी घबराने की किसी भी चीज़ से ज़रूरत नहीं होती। जिस प्रकार सरकार हमें गाइडलाइन देती है उस प्रकार हम अपने आप को प्रिकॉशन से रखें और सावधानी से जीवन जिएं तो मुझे लगता है कि किसी प्रकार की कोई चिंता की आवश्यकता नहीं। लेकिन योग के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं ये भी एक विचार का विषय है। देखिए, ये जो रोग है ये फेफड़े के ऊपर अटैक करता है। जैसा कि आपको पहले से पता है कि lungs के ऊपर इसकी ज़्यादा जो है वो प्रेशर रहता है और जो पेशेंट होता है उसको ऑक्सीजन का लेवल जो है वो बहुत डाउन हो जाता है, फेफड़ा काम करना बंद कर देता है। अगर लॉजिकली बात करें तो किसी भी गली का अगर आप अतिक्रमण देखेंगे तो वहाँ पर रोज़ गाड़ियाँ नहीं जाएंगी तो वहाँ पर अतिक्रमण हो जाएगा और धीरे धीरे वो गलियाँ इतनी संकरी हो जाएगी कि साइकिल भी जानी बड़ी मुश्किल होती है। लेकिन अगर रोज़ उस गली को साफ़ किया जाए, रोज़ वहाँ पर ट्रैफिक कंट्रोल किया जाए, तो वहाँ वो गली जो है संकड़ी होने की बजाय अपनी निश्चित और सही शेप में रहेगी। सेम यही बात हमारे lungs पर, हमारी बॉडी पर, हमारे आर्टलरीज पर, जो रक्त की जो नलियां हैं उन पर लागू होती है। तो अगर हम रोज़ नियमित रूप से ट्रैफिक को यहाँ पर कंट्रोल करें तो जब भी कभी इमरजेंसी की बात आएगी उस समय वहां पर ट्रैफिक जाम नहीं होगा। तो इसका उपाय क्या है कि हम lungs से संबंधित या रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित कुछ ऐसा छोटा सा पैकेज जो कोई भी कर सके, कैसे भी कर सके, ऐसा एक पैकेज और बिना घबराहट के साथ। देखिए, अगर आप घबरा गए किसी भी चीज़ से, कोई भी चीज़ दुनिया में हो, अगर आपको डर लगता है तो वो चीज़ आपकी ओर आकर्षित होती है। डरना नहीं किसी भी चीज़ से। अगर आपको ऐसा लगता है कि माहौल में बहुत ज़्यादा कोविड का जो है वो संक्रमण हो रहा है तो आप अपने अंदर को मजबूत करिए, अपने ऑक्सीजन के लेवल को मजबूत कीजिए। और उसके लिए मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा। जो भी आप वैक्सीन ले रहे हैं, दवाई ले रहे हैं, जो भी आप व्यवस्था कर रहे हैं वो सब अपनी आप करते रहिए। लेकिन इसके अलावा जो हमें योगिक क्रिया जो हम बैठे बैठे कर सकते हैं, एक्यूप्रेशर के कुछ पॉइंट्स हैं, कुछ मुद्राएं हैं, उनके बारे में आज चर्चा करूंगा। तो lungs के लिए मैंने एक पहले वीडियो बनाया था, उसमें आपको एक क्रिया बताई थी जो कि बहुत लाभकारी क्रिया है। इससे हमारे lungs की एक तो फैलने का, सिकुड़ने का जो मोशन है वो बनता है, साथ में ऑक्सीजन का लेवल हमारे फेफड़े के अंदर जाता है, साथ में जब हम पीछे हाथ खींचते हैं तो डायाफ्राम जो है उसको भी एक मूवमेंट मिलता है। डायाफ्राम और lungs का आपस में ऐसा रिलेशन है जैसे भाई बहन हो। डायाफ्राम अगर अच्छी तरीके से संकुचित और फैलने का काम करे तो lungs को जो है वो ऑक्सीजन अच्छी मिल पाती है। तो मैंने आपको पहले बताया था कैसे करना है। देखिए, ये क्रिया अगर आप शुरू शुरू में करें तो 10 से 15 बार शुरू करें, फिर उसके बाद में धीरे धीरे उसकी क्वांटिटी बढ़ाएं।
स्पीड जो जवान है, जो युवा हैं, वो तो स्पीड थोड़ी कर सकते हैं, लेकिन जो बुजुर्ग हैं, जिनको बहुत प्रकार के और भी रोग हैं, वो धीमी गति से केवल पीछे जैसे लेकर जाना है। मैं आपको उपाय बता दूं, देखिए आगे हाथों को टच करना है, ये पहली क्रिया है श्वास छोड़ते हुए, यहां से श्वास भरते हुए पीछे लेकर जाना हाथों को, श्वास छोड़ते हुए आगे, श्वास भरते हुए पीछे, आगे पीछे। अब देखिए इसमें हुआ क्या है, उसमें हमारा जो कंधा है ये पूरा खींच रहा है, lungs जो है पूरे खींच रहे हैं, हाथ जब पीछे जाता तो यहाँ का जो हमारी पसलियां हैं, रिब्स हैं, इसके एरिए को पूरा खिंचाव देती है। और जब lungs फैलते हैं तो ऑक्सीजन भरते हैं, हमारा ऑक्सीजन जब अंदर जाएगा, lungs में बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन बढ़ेगा, तो हमारा रोज़ का ट्रैफिक कंट्रोल जो मैं आपको कह रहा था वो ट्रैफिक कंट्रोल हो रहा है। और जब भी कभी इमरजेंसी का मामला आएगा तो कम से कम इतना तो ऑक्सीजन हमें रहेगा कि हम हमारे जीवन को बचा पाएँ। तो इस प्रकार की स्थितियाँ ना आए, भगवान ना करे ऐसी स्थितियां आए, लेकिन हम पहले से अपने आप को अंदर से इतना स्ट्रोंग कर लें कि कोई स्थितियां आएंगी ही नहीं। कॉन्फिडेंस है, लेकिन करना रोज चाहिए और हम अंदर से अपने आप को बहुत मजबूत, यहां से भी और यहां से भी, मन से भी और शरीर से भी। श्वास छोड़ते हुए आगे, श्वास भरते हुए पीछे, आगे पीछे, आगे पीछे, आगे, श्वास भरते हुए पीछे जाएंगे, श्वास छोड़ते हुए आगे। अब जो युवा हैं वो इसी स्पीड से कर सकते हैं, जो बुजुर्ग हैं जिनको शरीर में इतनी ताकत नहीं है कि वो आ, स्पीड से कर पाए, तो वो कैसे करें? आगे श्वास भरते हुए पीछे भरिए, पीछे खींचिए, कुंभक करना है, आंतरिक कुंभक हो जाएगा यहां पर। श्वास छोड़ते हुए आगे, श्वास भरते हुए पीछे, श्वास छोड़ते हुए आगे। बाह्य कुंभक भी करना है इसमें, आंतरिक कुंभक भी, बाह्य कुंभक भी, यानी बाहर लाकर छोड़ना भी है और रोकना भी है। कुछ देर पांच की गिनती गिन लीजिए, पांच की गिनती पे यहां रोकना, पांच की गिनती में आंतरिक कुंभक में रोकना। कैसे? एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच। ये हमारी शुरू शुरू में दस बार पंद्रह बार कर लीजिए, फिर उसके बाद में क्वांटिटी इसकी बढ़ा दीजिए। और जो युवा हैं वो इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे। उसके बाद हमें कुछ एक्यूप्रेशर के पॉइंट्स हैं, उनके ऊपर वर्क करना चाहिए। उसमें मैंने आपको रब थेरेपी में एक पॉइंट बताया था जो कि अंगूठे के यहाँ पर इस जगह, ये जो पॉइंट है ये बहुत अच्छा पॉइंट है। कहाँ के लिए? हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, थायराइड के एरिया के लिए। यहाँ से नीचे जाने की जो नसें होती हैं उन सब का हिस्सा ये है। साथ में इंसोम्निया का भी पॉइंट यहाँ पर है, साथ में डिप्रेशन का भी पॉइंट है, गले से संबंधित आगे के पॉइंट भी यहाँ पर है और पीछे के गर्दन के पॉइंट भी यहाँ पर है। तो ये हमारा पॉइंट जो है ये बहुत शानदार है। इसको एक से दो मिनट सुबह शाम सुबह शाम आप इसको रब करें, बैठे बैठे करना है, इसमें तो कोई बहुत ज़्यादा, और अगर टाइम ज़्यादा है तो रब थेरेपी मैंने पूरे शरीर की बताई हुई है, आप यूट्यूब पर रब थेरेपी योगाचार्य डालेंगे तो वो पूरी रब थेरेपी आ जाएगी, वो भी आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगी। दोनों हाथ के अंगूठे इस तरीके से आप देखेंगे कि आपको एक ऐसे गले में बहुत अच्छा सुकून सा, बहुत शांति सी ऐसी महसूस होगी और आपको एक सुकून जब मिलेगा तो ऑक्सीजन का लेवल भी बढ़ता है। तो ये हमारा ये एक पॉइंट हो गया रब थेरेपी का। और उसके बाद में यहाँ पर हमारा lungs का पॉइंट है। देखिए जो पॉइंट्स होते हैं उनको अगर स्टिमुलेट करेंगे तो हमारे lungs को भी ऑक्सीजन मिलेगी और उनमें भी स्टिमुलेशन होगा। तो ये जो हमारी दो अंगुलियां हैं, देखिए ये जो दो अंगुलियां हैं, इन दो अंगुलियों से एक अंगुल नीचे यहाँ ये जो हिस्सा है ये हमारे lungs का है, फेफड़े का है। तो यहाँ पर अंगूठे से ऐसे इस तरीके से रब थेरेपी करनी है। देखिए बीच का जो खाली स्थान है उसको छोड़ के इसके ऊपर ये यहाँ पर हार्ट लाइन के जो हमारी हार्ट लाइन है लगभग इसके ऊपर सेंटर का हिस्सा जो है वो है, और ऐसे अंगूठे से रब थेरेपी लगभग आप कर लीजिए इसको एक मिनट के आसपास तक, और धीरे धीरे प्रैक्टिस हो जाए तो डेढ़ मिनट तक ये गर्म हो जाएगा। आपको लगेगा ऐसे महसूस होगा, यहाँ पर गर्मी सी लग महसूस होगी। तो जब ये गर्म लगेगा तो हमारी जो lungs हैं उनकी एक्टिविटी बढ़ेगी। तो सुबह और शाम दोनों टाइम ये क्रिया कर सकते हैं। मैं बहुत आसान आसान बातें बता रहा हूँ जो आपको अन्य सारे उपचारों के साथ किया जाना चाहिए। ये आपके लिए बहुत शानदार साबित हो सकता है। इसको इस प्रकार दोनों हाथों में, ये बहुत अच्छी चीज़ है। इनको आप जीवन में एक्यूप्रेशर पॉइंट, एक्यूप्रेशर हमारी बहुत पुरानी पद्धति है। इस पद्धति को भी हमें हमारी जो चिकित्सा पद्धतियां हैं उनके साथ जोड़ते हुए करना चाहिए। ये हमारी तीन चीज़ हो गई। चौथी चौथी चीज़ है ताली। देखिए ताली जो है ये हमारे पूरे हाथ के ऊपर पूरे जितने भी ऑर्गन्स हैं उनके पॉइंट्स होते हैं। तो जब इसको हम इस प्रकार ताली को बजाते हैं तो ये जो हमारे पॉइंट्स हैं ये सब लाल हो जाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे जब एक मिनट ताली बजा लेंगे तो एकदम हाथ लाल हो जाते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पर हड्डी सी है, यहाँ पर भी हड्डी है। जब आप ऐसे तेज़ तेज़ बजाते हैं तो यहाँ पर बहुत लोगों को दर्द होना शुरू हो जाता है, यहाँ पर भी दर्द होना शुरू हो जाता है। तो इसको हल्के हल्के एकदम ढीले हाथों से ऐसे टाइट करके, कई लोग ऐसे टाइट करके तालियां बजाते हैं तो यहाँ ऐसे दर्द होता है इस जगह। जब ये फिर दर्द क्या है, तीन चार दिन पाँच दिन फिर आगे तक बढ़ता जाता है। ऐसा मत करें, एकदम ढीला छोड़ दीजिए हाथों को और फिर ऐसे बजाएंगे ना, ऐसे ढीला, तो अंगुलियां और हथेली ये दोनों आपस में बराबर भिड़नी चाहिए।
ये जब बराबर भिड़ेंगी तो आपका ब्लड सर्कुलेशन आपकी हथेलियों में आएगा, lungs का पॉइंट तो आपस में भिड़ेगा ही, तो इससे भी हमारे वाइब्रेशन जो है वो मिलते हैं। इसके साथ एक मुद्रा और है जिसको शिवलिंग मुद्रा कहते हैं। शिवलिंग मुद्रा जो है वो हमारे कफज जो रोग होते हैं, lungs को जो है स्टिमुलेट करता है। यहाँ पर कफ के रोगों को कंट्रोल करके और जो अग्नि को है उसको बढ़ाता है, ऊर्जा को बढ़ाता है और lungs को भी जो है वो स्टिमुलेट करता है, वहाँ पर खाली करता है, उसके ऊर्जा को जो है उसको आगे बढ़ाता है। तो ये शिवलिंग मुद्रा है। कैसे है? एक से पाँच मिनट तक आप इस मुद्रा को कर सकते हैं। हाथ की अंगुलियों को ऐसे आपस में फंसा लीजिए और जो दाहिने हाथ का अंगूठा है इसको सीधा कर लीजिए और बाएं हाथ के अंगूठे को इसके ऊपर लपेटते हुए, ये एक तरीके से रब थेरेपी वाला ही हिस्सा है, लेकिन ये मुद्रा है। मुद्रा का अपना एक महत्व होता है और इस मुद्रा के महत्व को आप समझिएगा। ये हाथों से ऐसा ग्रिप करके और इस प्रकार पूरा टाइट पकड़ के ऐसे बैठ जाइए। साथ में इसके अगर pranayama किया जाए तो और ज़्यादा जो है इसका लाभ हमें जो बताया गया है शास्त्रोक्त, उसका लाभ हमें और ज़्यादा इससे मिलता है। लंबी श्वास, pranayama क्या करना है? डीप ब्रीदिंग, वही जो मैंने आपको पहले बताया, पांच गिनती तक श्वास लेना और दस गिनती तक श्वास को छोड़ना। तो ये श्वासों के साथ आप जब शिवलिंग मुद्रा करेंगे तो इससे भी lungs को ताकत मिलेगी। आज मैंने वो चीज़ें बताई हैं जो आपके lungs को पावर देंगी और आगामी जो भी कोई भी ऐसा रोग जो हमारे आसपास फैल रहा है उससे हम अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएंगे, अपने आप को अंदर से मजबूत कर पाएंगे। बाकी सभी चीज़ों को करते हुए हम अगर इन क्रियाओं को भी करेंगे तो अपने आप को बहुत मजबूत महसूस करेंगे और आपको अंदर से एक ताकत फील होगी। जब आदमी अंदर से ताकतवर होता है तो बाहर की किसी भी शक्ति को वो पछाड़ सकता है। तो आप अपने आप को मजबूत बनाइए। हिरण और बाघ का उदाहरण आपको पता होगा। बाघ 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भाग सकता है, हिरण 90 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से भाग सकता है। लेकिन हिरण के मन में बाघ के प्रति जो डर होता है उसकी वजह से बाघ उस हिरण को पकड़ लेता है। हिरण पीछे मुड़ मुड़ कर देखता है, उसकी हार्ट बीट बढ़ जाती है और उसे डर लगता है कि बाघ खा जाएगा। इसलिए 90 किलोमीटर प्रति घंटा से भागने वाला हिरण भी 60 किलोमीटर प्रति घंटा से भागने वाले बाघ के हाथ आ जाता है, उसका शिकार बन जाता है। तो हमें शिकार नहीं बनना है, हमारे भय को खत्म करना है और इन क्रियाओं से अपने आप को मजबूत बनाना है। हमारा देश, हमारे लोग, हमारे समस्त जो मानव जाति है वो अपने आप को मजबूत करे, ऐसी ही अपेक्षा करते हुए मैं Dr.Manoj Yogacharya लेता हूं इजाजत। Trinetra TV के लिए त्रिनेत्र योगधाम से नमस्कार।